गुड मॉर्निंग बच्चो मैं बियल अगरवार आज आपको इस लेक्चर में कॉर्पोरेट एकाउंट का एक चेप्टर फाइनल एकाउंट फाइनल एकाउंट का एक प्रब्लम सुल्व करके संजाने का कोशिश करोंगा ठीक है आप लोग पहले वीडियो को पहुच करके क्वेश्चन को लिख लो फिर मेरे साथ धीरे धीरे सुल्व करो देखो आपको 100% समझ में आएगा ठीक है यह रख दिया आपके सामने एक प्रब्लम फ्रॉम दे फालोविंग ट्राइल बैलेंस अधर पर्टिकुलर्स अफ एम लिमिटेट आपको बनाना है स्टेट्मेंट अफ पियल बैलेंस इट तो फाइनल अकाउंट में स्टेट्मेंट अफ प्रॉपिट अन लॉस और सास में बैलेंस इट बनाते हैं ठीक है सबसे पहले जैके एक्विटी शेयर कैपिटल यह होगे आम लोग का बैलेंस इट सब्सक्राइब कैपिटल नाइन परसेंट दिवेंचर लॉंग टम बरोइंग्स रिजर्ब रिजर्बंड सर्प्लस इस्टेट्मेंट अफ पियल रिजर्ब का अडवांस टेक्स है प्रोविजन पो टेक्स देखे थर्टीन फोर्टीन का है सेवेंटी थाउसेंट पेड पीजर्ब पीएल अकाउंट पीएल अधर एक्स्पेंस बैंक कैसेंट केसी केवेलेंट सेट यह एक्तीस मार्च पंदरह है जिसेज क्लोजिंग स्टॉक इन्व इंट्रीज, फिक्स्टे से चार दिया है, चारो एट कॉस्ट है, इसका यह रहा है एकुमुलेटेट देप्रिसेशन, तीन का है, बिल्डिंग मसीन एंड वहिकल, लेंड पे देप्रिसेशन होता नहीं है, बैलेंचिट फिक्स्टे से टेंजीबल में इसको लिखेंगे, तो यह देप्रिसेशन वहीं पे लेस हो जाएगा, डिवेंचर इंट्रेस्ट पेड, पील अकाउंट, फाइनांस कोस्ट, यहां देखिए दो लाग का डिवेंचर है, नाइन पर्सेंट रेट आफ इंट्रेस्ट है, तो साल भर का एटीन थाउजिन, यहां भी एटीन थाउजि यह दोनों रिजर्व एंट सर्प्लस से माइनस किया जाएगा, रेमुनरेशन टू मैनेजिंग डारेक्टर, पील अकाउंट, एक्सपेंस होगा, यहां देखिए ग्रॉस प्रॉफिट दिया है, ग्रॉस प्रॉफिट देने से आपको कोश्चन में नहीं मिलेगा, एंट्री, यह आइटम नहीं मिलेगा, ठीक है, क्यों नहीं मिलेगा, रेजन है, ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ, तो इसके बगर ग्रॉस प्रॉफिट को लेके सवाल सुरू करेंगे, इसको रेवेंन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में इसको रख देंगे, establishment expense इसको हम लोग salary and wages के रूप में treat कर देंगे salary and wages लिखने से यह आपका employee benefit cost में छला जाएगा यह data हम लोग का balance sheet trade receivable है creditor balance sheet trade payable है तो यह हो गए आपका trial balance trial balance का एक-एक item आपको बता दिए नीचे adjustments दिया हुआ है adjustment को ध्यान से देखना होगा यह audit fee expense होगा and other current liability में भी जाएगा यह पिछला 13-14 का tax finalized हो गया 75,000 उपर आईए 13-14 का provision था 70,000 और tax हुआ 75,000 पांच हजार earlier year tax अच्छा 13-14 का advance tax था 72,600 remaining tax payable होगा उसका हम journal entry के देते है provision for tax 13-14 का debit 70,000 earlier year tax 75 finalized हुआ था 70 सोचे थे तो पांच हजार तू अडवांच टेक्स था अडवांच टेक्स थार्टिन 14 का 72,600 तू टेक्स पेवल 75 में से 72,600 माइनस हो जाएगा 24,000 ठीक है यह provision for tax cancel advanced tax cancel यह reserve and surplus से माइनस होगा यह tax liability other current liability में सो किया जाएगा इस दो का effect दिखाएगे और वो दो cancel हो जाएगा earlier year में 70,000 provision किये थे 75,000 tax final settlement हुए तो 5,000 earlier tax 72,600 advance दे चुके थे तो और 2,400 देना होगा तो आपका यह adjustment complete हुआ ओके इसके अलावा current year provision करेंगे 35% profit before tax जो आएगा उसके उपर 35% taxation करेंगे depreciation देखिए WDV method है building का 5% machinery का 15 vehicle का 10 इसका meaning हुआ कि यह जो cost था आपका building का इसमें से यह provision minus करने के बाद depreciation निका लेगे machinery का भी cost से provision minus करके अब vehicle का भी same provision minus करके ठीक है इसके इसके अलावा यहां देखिए maximum remuneration managing director का 48 होना चाहिए अजब कि हम लोग managing director को remuneration 52 दिये हैं यहां पर minus करना होगा 4000 और वो होगा repeat ज़्यादा दे दिये हैं एकसिस 4000 ज़्यादा दिये हैं तो advance या prepaid बन जाएगा यह dividend proposed बोला है proposed dividend 12% के हिसाब से होगा 8 लाख का 12% 96,000 यह आपका contingent liability होगा balance sheet के बात दिखाया जाएगा अब proposed dividend के उपर यह tax है तो इसका कुछ करना नहीं है क्योंकि proposed dividend खुद contingent liability बन गया तब proposed dividend का जब कुछ नहीं कर रहे हैं तो उसके उपर taxation का कुछ नहीं किया जाएगा ठीक है यह हो गया आपके सामने final account का question trial balance हो गया trial balance के साथ adjustment entry हो गया उसमें taxation का entry कर दिया आपके सहुलियत के लिए चलिए अब इसको solve करके देखते हैं ठीक है यह रख दिया आपके सामने EMM Limited Statement of PL 31 March 15 सबसे पहले revenue from operation बात हुआ था gross profit दिया हुआ उसी को revenue from operation में दे देंगे 563 200 other income है नहीं 563 200 gross profit देने से यह तीन item आपको नहीं मिलेगा Employee Benefit में Establishment लिखने का बात किये जे 94 400 Finance cost में Deventure Interest 18,000 Depreciation and other expense का working करके दिखाएंगे चलिए depreciation की तरफ Depreciation and Amortization Expense Depreciation calculate करेंगे on building Building का cost था छे लाख बारह हजार इसका accumulated depreciation था 52,000 Minus करने के बाद 5% On Machinery Machinery का cost था 626,200 उसका accumulated depreciation था 386,000 Minus करने के बाद 15% On Vehicle Vehicle का cost था 167,700 Minus 86,000 Minus करने के बाद 10% तीनों fix reset का provision minus करने के बाद percentage अपलाई होगा क्योंकि return on value बोला है इसका आया आपका 28,000 626,200 इसको minus करके 15% 36,030 167,700 में से 86,000 Minus करने के बाद 10% 81,70 Total 72,200 Clear? आप एक बार देख लो यह gross profit को ले लिए हम revenue from operation में establishment को ले लिए employee benefit में debenture interest finance cost depreciation यहाँ देखो WDB method है building का 5, machine का 15, vehicle का दर होगया? अब other expense की तरफ आपको समझा दे other expense में commission paid लेंगे other expense के रूप में पहला item commission paid इसके अलावा यह remuneration to managing director लेंगे prepaid minus करके additional information से audit fee लाएंगे 13,000 तेक यह 4,000 उसमें से minus करना managing director से और कुछ नहीं है उसका भी list कर देते हैं आपको other expense commission paid 8,800 इसके अलावा दिया था maximum 48 बोला है 4,000 रुपया ज्यादा हो गया माइनस कर लिए auditor's fee 13,000 था और तो कुछ था नहीं 8,800 48,000 13,000 69,800 चलिए अब दोनों को format में fill up करते हैं यह रहा format format मिलाते हैं depreciation 72,200 other expense 69,800 72,200 69,800 होगे 94,400 प्लस 18,000 72,200 69,800 254,400 उपर 563,200 है माइनस कर देते हैं 308 308,800 यह हो गया profit before tax taxation बोला हुआ है question में आपका 35% तो इन्टू 35% करेंगे 108,080 108,080 माइनस करने के बाद 200,720 ठीक है यह हो गया profit after tax एक बार आप देखलो फिर से revenue from operation में gross profit को रख लिए other income था नहीं gross profit देने के चलते material consume purchase change in inventory नहीं होगा establishment expense को salary wages treat करके employee benefit में ले आए debenture interest को finance cost में depreciation का notes कर दिए other expense का notes कर दिए depreciation ले आए WDV में थक other expense लाए total expense is 254,400 revenue में से expense माइनस किये profit before tax 308 800 अब provision for tax आपका 35% बोला था आप चाहो तो यह भी देखलो provision for tax 35% बोला था ठीक है managing directors का जो remuneration था 48 maximum बोला था 52 दिया हुआ 4000 प्रिपेट कर दिये clear है यह आगया profit before tax 35% tax दिये profit after tax अब चलिए चलते हैं balance sheet की तरफ यह रख दिया आपके सामने balance sheet of em limited 31st March 15 सबसे पहले equity and liabilities shareholders fund जिसमें आएगा share capital is a surprise non current liabilities में long term borrowing के नाम से आजाएगा current liabilities में short term borrowings bank overdraft आता है trade payable हो गया creditors other current liabilities में कोई outstanding हो तो उसको ले लेगे short term provision में provision for taxation taxation आजाएगा ठीक है उसके बाद assets assets में आता है non current assets में fixed assets tangible building machine furniture vehicle सबाएगा intangible goodwill investment okay investment में investment होने से आजाएगा current assets में inventory trade receivable cash and cash equivalent other current assets assets ठीक है चलिए आप इसका notes to account बनाएगे तभी जाके यह बन पाएगा यह रख दिया आपके साबने notes to account एक नमबर बनाएगे share capital share capital में सबसे पहले authorized जाता है उसके बाद issued and subscribe authorized capital का कहीं कोई information नहीं था इतना पता है subscribe capital आठ लाख है 10 रुप्याला share है authorized capital authorized capital में दे देंगे dot dot equity share share of rupees 10 each यह भी वह जाएगा आपका dot dot issued capital issued capital में वह नमबर दे देते हैं 80,000 equity share of rupees 10 each 8 लाख subscribe subscribe capital plus reserve and surplus में statement of statement of profit and loss statement of profit and loss में उसका ओपनिंग बैलेंस profit and loss का ओपनिंग बैलेंस आपका 31 31,500 इसमें current year current year's profit profit plus होता है जो आफ्टर एक आपका earlier year tax earlier year tax इंट्रीम इंट्रीम डिविडिन का एमाउन था आपका 40,000 आइ इसका एमाउन था 6000 earlier year था 5000 ठीक है आपको इसका दिखा देते हैं यह देखो आप surplus का opening balance अच्छा, reserve भी लिखना है उस घर में इसके अलावा आप इंट्रीम डिविडिन देखो 40,000 उसका tax देखो 6000 clear अच्छा, earlier year tax देखो इंट्री किये थे earlier year पिछले साल का tax का finalize हुआ था था 5000 clear है current year का profit after tax 2000 720 आप इसको यहां से माइनस करेंगे 232,220 232,220 माइनस 40,000 6000 5000 181,220 अच्छा, reserve पहले से है reserve पहले से आपका है 252,000 reserve को कोई disturb नहीं किया है 433,220 यह होगे हम लोग का reserve and surplus आगे बढ़ते हैं नोट नमबर थ्री लॉंग टर्म बोरोइंग्स लॉंग टर्म बोरोइंग्स में वो डिवेंचर था आपका 9% डिवेंचर दो लाग 9% डिवेंचर का अमाउन था दो लाग clear इसके अलावा आपका नमबर नोट चार ट्रेट पेवल ट्रेट पेवल में संड्री क्रेडिटर्स संड्री क्रेडिटर्स था 168,000 इतना आप एक बार फिर से देखलो यह देखो डिवेंचर का दो लाग रुपिया ठीक है इसके अलावा आप देखलो ट्रेट पेवल्स का क्रेडिटर्स अधर करेंट लाइबलिटी में इसको ले लेते हैं टैक्स पेवल को 2400 यह जो प्रोविजन निकाले थे 35 सॉट टर्म प्रोविजन में ले लेंगे 35% ओके नमबर पांच अधर करेंट लाइबिलिटीज टैक्स पेवल 2400 नमबर शीक्स सॉट टर्म प्रोविजन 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 फो टैक्स पी अले अकाउंट में जो टैक्स लिया है वही आएगा 108 प्रोविजन फो टैक्स जो था यह सत्तर हजार यह कैंसिल हो गया है इस इंट्री के थो अब क्या करते हैं इसको लाके नोट्स टॉफ एकाउंट जो बनाए हैं इसको बैलेंस इट में फिलप कराते हैं यह रहा आपका शेयर कैपिटल शेयर कैपिटल नमबर वन 8 लाक रुपया रिजर्ब सर्प्लस नोट नमबर 2 433 220 लॉंग टर्म बरोइंग नोट नमबर 3 2 लाक रुपया सौट टर्म बरोइंग मिला नहीं था ट्रेट पेबल नोट नमबर 4 1 लाक 68,000 अधर करेंट लिएबिलिटी पांच नमबर 2,400 सौट टर्म प्रवीजन नमबर 6 1 08 080 अब इसको प्लस करके देखते हैं सारा प्लस करने के बाद 17,11,700 ये हो गया हम लोगों का लाइबिलिटी अब assets, assets के लिए notes to account बनाना होगा उसके बाद उसको लाके fill up करेंगे ये रख दिये notes नमबर 7 करेंगे fixed assets, tangible fixed assets, tangible में ले आते land इस पे कोई depreciation नहीं है 271,000 building building का value आपका 6,00,000 12,000 इस में से minus होगा provision for depreciation पुराना वाला था 52,000 उसमें नया वाला 28 plus कर देंगे ठीक है तो 80,000 हो जाएगा minus करेंगे 532 ठीक है इसके बाद machinery machinery का cost था 26 26 दोसो 626 200 प्रोवीजन फोर depreciation उसका प्रोवीजन था 386,000 अ करेंट यर का depreciation था 36,030 386,000 प्लस 36,030 इसको प्लस किये 422,030 यह हो गया 170,04 204,170 वेहिकल्स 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 का था 167,600 माइनस प्रोवीजन फोर depreciation इसका पुराना depreciation था 86,000 अन्यावाला depreciation किये थे 8,170 यह हो गया 94,170 533,7 एक बाद चेकल्स लेते हैं 86,000 प्लस 8,170 94,170 167,700 73,530 अब सारा फिग्डेशेट प्लस कर देते हैं सारा फिग्डेशेट प्लस करने के बाद यह हो जाएगा आपका टेंजिवल फिग्डेशेट 10,870 थीक है तो पहले फिग्डेशेट का कॉस्ट लिग लिए पुराना depreciation नया depreciation आइड करके माइनस कर दिए तो यह होगी आम लोग का fixed assets tangible intangible तो कुछ था नहीं investment भी नहीं था नंबर 8 करते हैं inventories inventories में लाते हैं closing stop closing stop trial balance के अंदर ही था वन लाग ट्वेंटी टू थाउसंड ठेक नम्बर नाइन लाते हैं ट्रेड रिसीवेवल, ट्रेड रिसीवेवल में संड्री डेटर, शंड्री डेटर, संड्री डेटर लास्ट में था 435,000, इसके अलावा ठीक है एक बार आप देख लो फिर सोचते क्या बचा है, ये देखो आप land building machine vehicle और उनका depreciation और current year का depreciation less करके ले लिए ये data ले लिए ठिक और अपना assets में कुछ बचा हुआ नहीं है ये आपका inventory ले लिए ये bank ले आते हैं cash and bank और फिर advanced tax में इसका काम हो चुका है ये बचा है advanced tax additional information से अच्छा हम लोग का यहां पर एक mistake हुआ है इसको outstanding other current liability में लेना चाहिए था इसका काम हो गया ये भी हो गया है depreciation भी हो गया यहां से prepaid आएगा 4000 ठिक है तो यहां पर हम लोग पहले number 10 cash and cash equivalent इसमें ले आते हैं bank bank आपका 18,000 इसके अलावा 11 number shorter loans and advance advance tax 14,15 वाला लेंगे तेरा 14 कातर अड़ेस्ट हो गया है 65 अधर current assets अधर current assets में prepaid MD remuneration उसका 4000 remuneration prepaid था ठीक है अच्छा प्रपोजड डिविडेंट को यहीं नोट्स में दिखा देते हैं कंटिंजेंट लाइबिलिटी प्रपोजड डिविडेंट हम लोग का आठ लाग का कैपिटल है और वो बारा परसेंट बोला है यह बैलेंस इट को एफिक्ट नहीं करेगा बलकि आपका प्रपोजड डिविडेंट कंटिंजेंट लाइबिलिटी में पढ़ा रहेगा यह आपका बैलेंस इट के बाहर देखिए यहां था बारा परसेंट यहां प्रिपेट था ठीक है यह चुटा हुआ है और डिटर्स फी अधर करेंट लाइबिलिटी को चेंज करना होगा यह हम लोग का अधर करेंट लाइबिलिटी था आउट इस्टेंडिंग और डिटर फी इसमें एड करना होगा आउट इस्टेंडिंग और डिटर्स फी तेरा हजार तो यह हो जाएगा पंदरा चार सो ठीक है चलिए बैलेंस इट को एड़्जस्ट कर देते हैं पहले यह बैलेंस हीट में यह हम लोग का लाइबिलिटी था इसको हमको पंदरा चार सो बनाना होगा तेरा अजार इसमें प्लस हो जाएगा यह त्विन्टीफ ओ जाएगा ठीक है अब आशीट्स को फिल अप करते हैं फिक्स डेसे टैंजिबल फिक्स डेसे टैंजिबल था दस यह नमबर 7 है, 10,870, यह नहीं है, यह नहीं है, इन्वेंटरीज नमबर 8 है, इन्वेंटरीज था एक लाख, 22,000, ट्रेडर रिसीवेबल नमबर 9, 435,000, कैस्ट नमबर 10, कैस्ट एक्विवेलेंट 18,000, अजर करेंट एसेट आपका 11 नमबर में है, 65,000, सॉरी, यह आपका 12 नमबर में है, यह आपका 9, यह आपका 4,000 है, और एक नाम बढ़ाते है, सौटर लोन्स अन एडवांस, सौटर लोन्स अन एडवांस था, ग्यार नमबर में, 65,000, ठीक है, एक बार इसको प्लस करके चेक करते हैं, ठीक है, इसका टोटल आया, 17, 24, 700, दोनों साइट टोटल अपना मैच कर गया, इसका मतलब करेक्ट बना है, ठीक है, तो यह हो गए हम लोग का, फाइनल अकाउंट, बैलन सीट बन गया, बोथ एसेट सेन लावलिटी, देखें, यहाँ 17, 24, 700, यहाँ देखें, 17, 24, 700, अम लोग का यहाँ पे, अधर करेंट लावलिटी में, आउट इस्टेंडिंग, ओडिटर फी, छुड़ गया था किजिए, देखें, आपको 100%, समझ में आ जाएगा, ठीक है, यह जो कोस्चन सोल्व किए, आपका, सीउबी कॉमानर्स, 2012 का समय, ठीक है, ओके, थैंक्यू, बाई